अगर आप Axis bank credit card holder हो तो यहाँ आपको लगने वाला एक बड़ा झटका, क्योंकि एक्सिस बैंक ने अपने क्रेडिट कार्ड्स पे कुछ चार्जेस को कर दिया है revise and this is going to be effective from 10th September 2022। तो मुझे इसका एसएमएस आ चुका है एंड ये मैंने आपको पिन कमेंट में शेयर कर दिया है। तो अब क्या है ये चार्जेस एंड इसका क्या असर होगा आप पे, चलिए जानते हैं इस वीडियो में।
तो यहाँ लिखा है important announcement for Axis Bank credit cards, मतलब ये सारे Axis bank credit card holders को अफेक्ट करेगी ये अनाउंसमेंट। लिखा है कि effective September 10th 2022 charges on your Axis Bank credit cards will be revised. So 10 सितंबर 2022 से यहाँ पे कुछ चार्जेस है जो रिवाइज होने वाले हैं। अब वो रिवाइज्ड का मतलब बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं वो अब जानते हैं। पहला है लेट पेमेंट चार्जेस। अगर आपका बिल लेस देन 300 रुपीज होता था, ये अभी करंट रेट्स है, ठीक है, तो करंटली जो लेट पेमेंट चार्जेस कैसे लगते हैं ये इन्होंने बताया कि अगर आपका बिल टोटल बिल 300 से कम होता तो यहाँ पे कोई भी लेट पेमेंट चार्जेस नहीं था। 301 से 500 के बीच में आपको 100 रुपए का लेट पेमेंट चार्ज लगता है। 501 से 10,000 के बीच 500 रुपया, 10,001 से 25,000 का आपका क्रेडिट कार्ड का बिल होता और उसे आप लेट भरते तो 750 रुपये का चार्ज लगता एंड 25,000 के ऊपर का बिल होता तो भाई आपको 1000 रुपये तक जा सकता था। अब 10 सितंबर 2022 के बाद ये होने वाला है कि लेस देन 500 अभी भी नील रहेगा, बट अब ये 300 का हो गया 500, ठीक है। अब यहाँ पे है कि I N R 501 से 5000 तक अब सीधे 500 रुपए लगेंगे। तो इन्होंने 100 रुपए वाला ये जो ब्रैकेट था ये हटा ही दिया है समझो। एंड then 5001 से 10,000 रुपए तक अब आपको 750 रुपए लगने वाले हैं and greater than 10,000 rupees आपको सीधे लगेंगे 1200 रुपए। यहाँ एक इंपॉर्टेंट नोट है विच इज दिस के late payment charges will not be applicable for Burgundy private credit cards. Second page पे रिवॉर्ड रिडेम्पशन चार्जेस के बारे में बताया गया है। सो अब फ्रॉम 10 सितंबर 2022 आप अपने एज रिवॉर्ड पॉइंट्स को जब रिडीम करोगे ना तो आपको इस पे लगने हैं चार्जेस। एंड ये कुछ इस प्रकार है कि लेस देन 300 पॉइंट्स आप रिडीम करते हो तो कोई चार्ज नहीं है। 300 से 10,000 पॉइंट्स के बीच में आप रिडीम कर रहे हो तो 49 रुपीस का charge and greater than 10,000 points 99 rupees का चार्ज लगेगा। एंड यहाँ ये मेंशन्ड है कि reward redemption charges will not be applicable for customers holding select credit card and ये सारे क्रेडिट कार्ड्स के यहाँ पे नाम बताए गए हैं जिनको ये चार्जेस नहीं लगेंगे। यहाँ कुछ एफ ए क्यूज भी है जिनका आंसर दिया गया है विच इज दिस के क्या एनुअल या ज्वाइनिंग फीस भी रिवाइज हो रही है इस 10 सितंबर की डेट से, तो ये मेंशन्ड है कि नहीं, कोई भी चेंज नहीं है एनुअल या ज्वाइनिंग फीस में। ये चार्जेस कब से एप्लीकेबल होंगे, तो जैसे मेंशन्ड है कि ये सितंबर 10 2022 से इफेक्टिव है। एंड बाकी सारे एफ ए क्यूज को आप जरूर रेफर कर लें। जैसे यहाँ पे ये भी मेंशन्ड है कि आप कैसे अवॉइड कर सकते हो ये लेट पेमेंट एंड इंटरेस्ट के चार्जेस को जो यहाँ पे बताए गए हैं, सो इसे आप कैसे अवॉइड कर सकते हो, सो इसका भी इन्होंने यहाँ पे आंसर दे रखा है कि एटलीस्ट आप मिनिमम अमाउंट ड्यू इसे आप पे कर ले before the payment due date to avoid late payment charges.
या फिर आप टोटल अमाउंट भर ले। मैं हमेशा यही कहता हूँ कि आप टोटल अमाउंट ही भर ले before the payment due date, ठीक है, ताकि आपको कोई भी इंटरेस्ट या कोई भी चार्जेस ना लगे। जब आप मिनिमम अमाउंट ड्यू भी भरते हो तो दोस्तों आपकी जो बाकी की जो अनपेड अमाउंट है उस पर आपको ब्याज लगना शुरू हो जाता है एंड ये काफ़ी हाई होता है in credit cards. Generally any credit card जिस पे आप सिर्फ मिनिमम अमाउंट ड्यू भर के बाकी का पैसा नहीं भर रहे हो तो आपको बाकी के पैसे पे इंटरेस्ट काफ़ी हाई चार्ज होता है। क्या इन चार्जेस पे जीएसटी इंक्लूडेड है? तो यहाँ इन्होंने लिखा है कि जीएसटी इन चार्जेस पे ओवर एंड अबाव लगेगा। सो अगर यहाँ पे किसी चीज़ का चार्ज जैसे कि लिखा गया है, समझिए बारह सौ रुपये, तो इस पे जीएसटी अलग से लगेगा। क्या ये रिवॉर्ड रिडेम्पशन फी कैशबैक पे भी लगेगी? तो यहाँ लिखा है कि reward redemption fee is only applicable जब आप एज रिवॉर्ड पॉइंट्स को रिडीम करते हो। ये तब एप्लीकेबल नहीं है जब आप कैशबैक या क्लब विस्टारा पॉइंट्स एक्सेट्रा को आप रिडीम कर रहे हो। एंड यहाँ आपको सातवें क्वेश्चन में सारे चार्जेस जो आपको एप्लीकेबल होंगे वो आप देख सकते हो, इस पे आप क्लिक करके चेक कर लें।
समझ गए पूरे चार्जेस को? मन में अगर कोई सवाल हो तो वो भी आप जरूर पूछें, क्योंकि पूछने से ही जवाब मिलते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज आप इसे लाइक करें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी दबा दें। जय हिंद, वंदे मातरम।